Good morning kids, how are you? Good student, आज हम English में राइटिंग वर्क करेंगे। ये हमारी टास्क बुक है, हम इसमें English का राइटिंग वर्क सीखेंगे। ओके स्टूडेंट, तो ओपन योर बुक। हम अपनी बुक को ओपन करेंगे, अपनी पेंसिल ले लीजिए हाथ में, रेडी हो जाइए अपनी टास्क बुक और पेंसिल लेकर, और हम आज राइटिंग वर्क करेंगे। Okay, open your task book. ये हमने अपनी टास्क बुक ओपन करी है बेटा। एक पेज हमारा सी डब्ल्यू है, सेकंड पेज एच डब्ल्यू है, ठीक है। तो मैं आपको क्या बताऊंगी, पहले सी डब्ल्यू, सी डब्ल्यू हम आपको करके दिखाएंगे और सेकंड पेज एच डब्ल्यू आपको, आपको खुद करना है, है ना, सेल्फ करना है, पूरा पेज फिल करना है जो हम सिखाएंगे। ओके, चलिए, हमारे English की जो hand writing, writing work start होता है वो स्टार्ट होता है Standing Line से। किससे स्टार्ट होता है बेटा? Standing Line से। ओके, इसमें छोटी सी एक एक्टिविटी है, पहले हम वो करेंगे, फिर Standing Line को खींचेंगे। ओके स्टूडेंट, चलिए, move top to bottom and join the object. ठीक है, जो ऊपर हमें ऑब्जेक्ट दिए हैं उनको हमें क्या करना है, नीचे वाले ऑब्जेक्ट से मिलाना है। ठीक है, ठीक है ना। चलिए तो हम मिलाते हैं। आपको ये डॉट डॉट दिख रहा है बेटा, हम इन पर क्या करेंगे, पेंसिल को चलाएंगे, पेंसिल को इस पर खींचेंगे। ओके, तो हमने बॉल को बैट से मिलाना है, किसके द्वारा, लाइनिंग के द्वारा, Standing Line के द्वारा हमें मिलाना है। तो हम यहाँ पर पेंसिल रखेंगे और यहाँ पे एक Standing Line खींचेंगे इस तरीके से, इस तरीके से, ये, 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 इस तरीके से हमारी ये Standing Line खींच गई और हमने बॉल को बैट से मैच कर दिया। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट है बर्ड एंड नेस्ट। ठीक है, तो हम बर्ड को उसके नेस्ट से मैच करेंगे। ये जो डॉट डॉट है इस पर हम पेंसिल को लगा चलाएंगे और हम एक Standing Line खींचेंगे। ये हमने डॉट से डॉट को मैच करते हुए क्या खींचा बेटा, Standing Line को खींचा। वेरी गुड, आप भी कर रहे हैं हमारे साथ, गुड। सेकेंड है जग और ग्लास। हम जग और ग्लास को Standing Line से मैच करेंगे डॉट की हेल्प से। चलिए, तो हमने ये जग से ग्लास को डॉट डॉट से मैच करते हुए ये हमने किया। वेरी गुड, तो हमारी ये Standing Line खींचना भी आ गया हमें और हमें मैच करना भी आ रहा है। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट है काइट एंड व्हील। तो हम इसको मैच करेंगे काइट को उसके, तो हमने इसको इससे मैच किया इस तरीके से। ओके स्टूडेंट, तो हमने क्या खींचा, Standing Line. अब हम क्या करेंगे, नीचे छोटी छोटी जो Standing Line दी गई है डॉट डॉट से, हम डॉट की हेल्प से उनको मिलाएंगे। ठीक है, और हम Standing Line करना खींचना सीख जाएंगे बेटा। ठीक है, चलिए, तो हम पहले Standing Line खींचेंगे इस तरीके से, फिर सेकेंड हमें ये डॉट से डॉट पे पेंसिल चलाना है और हमें Standing Line बनाना सीखना है। सीधी जो खड़ी लाइन होती है हम बोलते हैं Standing Line. ठीक है बेटा, ये हमने मैच करा इस तरीके से। सेकेंड लाइन भी करेंगे बेटा हम इसी तरीके से। ये हमने सेकेंड लाइन को भी पूरा डॉट डॉट पे पेंसिल खींचकर Standing Line खींचा एंड हम थर्ड लाइन को भी करते हैं। ये हमने थर्ड लाइन को भी डॉट से डॉट मैच करके Standing Line खींचना सीखा बेटा। इस तरह पूरा फिल करेंगे हम। ये हमने क्या सीखा बेटा आज? Standing Line को ड्रॉ करना, ठीक है। हमने पहले यहाँ पे ऑटम वाले और जो टॉप वाले ऑब्जेक्ट उनको आपस में Standing Line से मैच करा, फिर हमने Standing Line खींची। ये हमने सी डब्ल्यू किया। ये हमने क्या सीखा? सी डब्ल्यू। ये हमारा सी डब्ल्यू था। अब हम इस पेज पे, सेकेंड पेज पे क्या करेंगे? एच डब्ल्यू, ठीक है। तो हम इस पे पहले क्या लिखेंगे? यहाँ पर एच डब्ल्यू वैसे तो है, पर हम फ्रंट में भी एच डब्ल्यू मेंशन कर लेंगे और यहाँ पर हम डेट डालेंगे। और आज क्या डेट है बेटा? हम्म, गुड। आज हमारी डेट है <clears throat> eleven ten twenty. ये हमारी आज की डेट है, ठीक है स्टूडेंट। तो हमने यहाँ पे Standing Line, Standing Line खींचना सीखा, ड्रॉ करना सीखा। अब हम इसका एस डब्ल्यू करेंगे। तो आप इसका एस डब्ल्यू कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। Have a nice day.